नमस्कार, स्वागत है आपका स्वामी जी YouTube चैनल पर। और दोस्तों, आज हम लोग मंच संचालन और भाषण में एक होता है कि एक वक्ता की सबसे बड़ी क्वालिटी होती है, चाहे आप कोई भी कार्यक्रम करो, ओवरऑल रूप से एक चेहरे पे स्माइल तो होनी चाहिए। बेशक वो बोलने वाला है, आप मंच पे जाइए मुस्कुराते हुए और बहुत ही एक अच्छे से बोलिए। सबसे पहले जाइए आप, चाहे आप भाषण देते हैं कि सस्ती रहे खुशियों की महफिल, हर खुशी इतनी सुहानी रहे। सस्ती रहे खुशियों की महफिल, हर खुशी इतनी सुहानी रहे। आप जिंदगी में इतने खुश रहें कि हर खुशी आपकी दीवानी रहे। एक बैलेंस के साथ, एक संतुलन के साथ बोलिए। ज्यादा हू हल्ला मचाने से जो है कभी भी ऑडियंस जो है प्रभावित नहीं होती। अगर प्रभावित हो भी जाएगी तो एक तरह से ना उसके अंदर एक स्थायित्व नहीं आएगा परफॉर्मेंस में। बिल्कुल एक अच्छे लहजे में। और सभी आज का, आज के इस कार्यक्रम में पहुंचे आप, इसके लिए मैं आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। एक बार स्माइल चेहरे पे और मुस्कुराना सबसे बड़ी इबादत है खुदा की। और मैंने एक बात सुनी, आप मंच पे गए, जैसे भी मैंने एक चीज और सुनी है, चाहे आप स्पीच को शुरुआत करते हैं कि मैंने एक बात और सुनी है कि अगर मुस्कुराते रहें तो सबसे बड़ी जो खूबसूरती होती है वो आदमी की रूह में होती है और वो चेहरे से मुस्कुराहट से छलक जाती है, मुस्कुराहट से झलक जाती है। तो इसमें आप ऐसा बोल सकते हैं कि जिसके चेहरे पर, जिसके दिल में मस्ती और चेहरे पर हंसी और दिल में मस्ती है, मुस्कुराहट बस उसी के लिए सस्ती है। जिसके चेहरे पर हंसी और दिल में मस्ती है, मुस्कुराहट बस उसी के लिए सस्ती है। हर पल बरसती है नियामतें कायनात की, क्योंकि खूबसूरती चेहरे में नहीं रूह में बसती है। रूह में अगर खूबसूरती होगी तो चेहरे पे स्माइल आएगी। तो एक बार हम जोरदार ढंग से एक हंसते हुए, मुस्कुराते हुए, बहुत ही खूबसूरती के साथ, एक रूहानियत के साथ आज के इस कार्यक्रम का शुभारंभ करते हैं। आज मैं अपने वक्तव्य का, वक्तव्य की शुरुआत करता हूँ, भाषण की शुरुआत करता हूँ। आज मेरा विषय ये है। फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आज के समय के अंदर एक देखिए, जब भी आप मुस्कुराने के लिए कोई शायरी बोलते हैं, उस शायरी के जो शब्द हैं उनको एक भाषा के साथ, एक दो पंक्तियों के साथ जरूर जोड़िए। जैसे मान लो एक शायरी है, आपने बोला, आप मंच पे आए, सीधा ही आपने बोल दिया कि बढ़ जाती है कई गुना खूबसूरती महज मुस्कुराने से, बढ़ जाती है कई गुना खूबसूरती महज मुस्कुराने से, मगर हम लोग बाज नहीं आते मुंह फुलाने से। तो आज के दिन की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। मेरा विषय है ये नहीं, आपने इस शायरी के साथ ही कहना है कि आज रियल में मैंने देखा है कि चेहरे की खूबसूरती बढ़ जाती है मुस्कुराने से। हम लोग स्माइल और अंदर से हमारा भाव जो निर्मल हो, और जब स्माइल देते हैं तो देखने वाला हरा हो जाता है, आदमी की तबीयत सुधर जाती है किसी के मुस्कुराते हुए चेहरे को देखकर। हम लोग सभी चाहेंगे कि आज हमें भी देखकर कोई हरा हो, किसी के जीवन के अंदर एक ऊर्जा सी दौड़ पड़े। तो इसलिए मुस्कुराएं हम लोग और सभी एक संकल्प लेके जाएं, एक प्रेरणा लेकर जाएं कि जिंदगी में मुस्कुराते रहें। तो बात करता हूं अपने विषय की।
आपके पास समय है, उसके अकॉर्डिंग थर्टी सेकंड अगर आपने इस बात पे लगा दिए तो आप अपने भाषण को बेशक एक मिनट कम कर देना, आपका प्रभाव बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसी के साथ जैसे मुस्कुराते हुए, खुशी के साथ झूमते हुए कि खुद हंसो दूसरों को हंसाओ, यही जिंदगी का नाम है। खुद हंसो दूसरों को हंसाओ, यही जिंदगी का नाम है। जो अपनी हंसी और खुशी को छुपाता है वो दुनिया का बहुत बड़ा बदनाम है। तो एक तरह से जो आदमी हंसी खुशी नहीं मना पाता, हंस नहीं पाता, खुश नहीं रह पाता, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसके पास बैठना कोई पसंद नहीं करता। आदमी की पर्सनैलिटी ऐसी होनी चाहिए, आदमी का व्यक्तित्व, आदमी के भाव ऐसे होने चाहिए। कहते कि अगर अंदर खुशी हो तो खुशी दी जा सकती है, खुद की करें इबादत तो खुदा की इबादत की जा सकती है। और ये सच्चाई है दोस्तों। आज हम लोग हंसते हुए, मुस्कुराते हुए और खूब खुशियां मनाते हुए आज का दिन सेलिब्रेट करेंगे। ऐसे आप बीच में जैसे ऐसी पंक्तियां बोलिए, बिल्कुल टेम्परेरी मत बोलिए, यानी कि एक पढ़ी पढ़ाई मत बोलिए। ठीक है, कुछ चीजें आप मेरी यहाँ से ले सकते हैं, बहुत से और भी अच्छे एंकर हैं वहां से भी ले सकते हैं, लेकिन आपके अंदर जो जज्बात है, आप माहौल को, कोई भी कार्यक्रम है, बार बार आप इन शब्दों का प्रयोग करते हो। आज फिर से हम लोग इस खुशी के माहौल में आज चार चांद लगाते हैं, मिलकर खुशियां बटोरते हैं। अभी मंच पर आ रहे हैं एक जलवा बिखेरने के लिए आपके सामने, आपकी जोरदार तालियों के साथ, ये इस तरह से। और कहते कि मैंने एक बात और सुनी है, आप थोड़ा सा इस तरह से इस इस अंदाज में बात कीजिए कि मैंने एक बात सुनी है कि अगर व्यक्ति के अंदर खुशी हो, अंग, अंदर एक दिल में खुशी हो, इबादत हो, तो उस आदमी की पर्सनैलिटी कैसी हो जाती है। तो एक शायर ने कहा है कि नेक दिली जगा के देख खुद में मोहब्बत जज्बातों में उतर जाएगी। नेक दिली जगा के देख खुद में मोहब्बत जज्बातों में उतर जाएगी। दो पल ही बैठोगे किसी के साथ, साथ वाले की तबीयत सुधर जाएगी। तो हम लोग इकट्ठे बैठे हैं, एक दूसरे के पास बैठे हैं, तो तबीयत अगर हम लोग चाहते हैं कि अपनी भी सुधरे, दूसरे की भी, तो अपने भावों को अच्छा कर ले। मुस्कुराते हुए आज के कार्यक्रम को सेलिब्रेट करें। बहुत ही ऊर्जा मिलती है ऊर्जावान व्यक्ति के पास बैठने से, और ये भी एक बहुत बड़ी प्रेरणा है जिसको हम लेकर जाएंगे। और कोई भी कार्यक्रम हो, ये शब्द कि हम लोग आज के प्रोग्राम से प्रेरणा लेंगे, संकल्प लेंगे, चाहे वो देशभक्ति का कार्यक्रम है, चाहे वो स्वतंत्रता दिवस का, और ये थोड़ा सा टॉपिक चलो सॉरी अलग हुआ, तो ये जो है खुशी की शायरी, इनसे आप अपने भाषण को, आप अपने मन संचालन को शुरुआत कीजिए। मुस्कुराते हुए, बहुत ही चेहरे पे स्माइल रखते हुए आप लोगों के दिलों को जीतिए। और अगर आप चाहते हैं कि ऑनलाइन या ऑफलाइन पब्लिक स्पीकिंग सीखना अगर आप चाहते हैं बारीकी से, तो आप कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप हमारे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आपका धन्यवाद।